Morning students, today we are going to study the remaining part of chapter 9 modals. Modals के लास्ट पीरियड में हमने क्या क्या पढ़ा था? कैन एंड कुड, ठीक है, ये मॉडल है, है ना, इनके बारे में हम पढ़ चुके थे, जो कि हमारा किसी की भी एबिलिटी को कुछ भी करने की एबिलिटी जो रहती है किसी में उसको शो करता है, ठीक है। कैन का पास्ट फॉर्म होता है कुड। विल एंड वुड हमने पढ़ा था, ठीक है। शल एंड शुड के बारे में हम पढ़ चुके थे। ऑट टू, ऑट टू किस लिए यूज किया जाता है? स्ट्रॉन्ग सजेशन के लिए यूज किया जाता है, ये हमने पढ़ा था, ठीक है। मस्ट जो है, मस्ट भी, मस्ट के बारे में पढ़ा था, मस्ट कंपल्सन या डिटर्मिनेशन या ड्यूटी के बारे में के, को एक्सप्रेस करने के लिए यूज किया जाता है, स्ट्रॉन्ग बिलीफ को एक्सप्रेस करने के लिए यूज किया जाता है। देन मे एंड माइट के बारे में हम पढ़ चुके थे, जो कि किसी चीज़ की संभावना को बताता है, ठीक है, पॉसिबिलिटी, है ना। अब हम उसके आगे जो चैप्टर का आगे का पार्ट बचा था उसको रीड करेंगे। नेक्स्ट जो हमारा मॉडल है वो कौन सा है? डेयर। डेयर मीन्स साहस या हिम्मत। Dare is used as a transitive verb and means to challenge. Dare जो है वो ट्रांजिटिव वर्ब के रूप में यूज किया जाता है, है ना, मीन्स चैलेंज, है ना, किसी को मतलब चैलेंज के रूप में हम उसका यूज कर सकते हैं, ठीक है। या इसका मीन क्या होता है? हिम्मत करना या साहस करना, ठीक है। हु डेयर्स टू अपोज मी, है ना, तो हु डेयर्स मतलब किसकी हिम्मत है मुझे अपोज करने की, ठीक है, या मेरे खिलाफ होने की, ठीक है। तो डेयर का मीन क्या होता है? साहस करना या हिम्मत करना। We dare not to go there means हमारी हिम्मत नहीं है वहां जाने की, ठीक है, या हमें साहस नहीं है वहां जाने का। ओके, यूज्ड टू, नेक्स्ट है used to. Used to is used to express frequently doing और happening of some event etcetera. Used to जो मॉडल है इसका यूज किस लिए किया जाता है? कुछ जो इवेंट होती है, है ना, उसका लगातार होना, ठीक है, उसको ये शो करता है या एक्सप्रेस करता है used to. For example, I use to go to the theatre every Sunday, मतलब फ्रिक्वेंसी बता रहे हैं कि हर संडे कहाँ जाते हैं? थिएटर, ठीक है। तो ये, किसी भी, आ, मतलब कि, थिएटर जाना ये एक इवेंट है, है ना, इसको लगातार मतलब फ्रिक्वेंटली इसको एक्सप्रेस किया जा रहा है यूज्ड टू के द्वारा। Used to is used to depict the existence of something in the past. Used to का यूज और किस लिए किया जाता है? जैसे हम पास्ट में कोई काम किया करते थे, जैसे हम स्कूल जाया करते थे, ठीक है, हम ऐसा कहा करते थे, इस तरीके के जो सेंटेंस होते हैं जो पास्ट में आप जो वर्क करते थे, पास्ट का जो एग्जिस्टेंस होता है, ठीक है, जो उसके बारे में ये बताता है। For example, five years ago there use to be a pond on the corner of the park, मतलब पांच साल पहले पार्क के कॉर्नर में एक पॉन्ड हुआ करता था, ठीक है, तो वो पास्ट की इवेंट को शो कर रहा है, ठीक है।
नेक्स्ट है have to. Have to is use to express some obligation, compulsion etcetera in the present और फ्यूचर टाइम। Have to जो मॉडल है इसका यूज किस लिए किया जाता है? हमारा जो कर्तव्य होता है या किसी का जो कर्तव्य है या अनिवार्यता है, ठीक है, उसको एक्सप्रेस किया जाता है हैव टू के द्वारा। कौन से टेंस में? प्रेजेंट टेंस में या फ्यूचर टेंस में, ठीक है। प्रेजेंट एंड फ्यूचर के लिए यूज होता है have to. For example, you have to attend the seminar tomorrow. That means आपको मतलब कल, आ, सेमिनार अटेंड करना है, है ना। मतलब कोई काम आपको, जैसे आप हिंदी में कोई सेंटेंस बोलते हो कि आपको ये काम करना है या आपको ये काम करना पड़ता है, मुझे ये करना पड़ता है, उसको एक्सप्रेस करने के लिए हम किसका यूज करते हैं? हैव टू का यूज करते हैं, ठीक है। मतलब मुझे स्कूल जाना है, मतलब कंपल्सन है कि जाना ही है, ठीक है, तो वो क्या है, या हम उस, उसको बोल सकते हैं हमारी ड्यूटी है, हम लोग स्कूल जाते हैं, ठीक है। तो वो क्या हुआ, उसको एक्सप्रेस करने के लिए हम किसका यूज करते हैं? हैव टू का यूज करते हैं। Next had to. Had to is use to express obligation, compulsion etcetera in the past. Have to का यूज प्रेजेंट एंड फ्यूचर के लिए यूज होता है एंड हैड टू का यूज किस लिए होता है? ये पास्ट को प्रेजेंट करता है, या पास्ट में जो भी हम हमारे कर्तव्य या किसी के कर्तव्य या कंपल्सन को बताते हैं तो हम किसका यूज करते हैं? हैड टू का। For example, she had to quit singing, ठीक है, तो यहाँ पर हैड टू का यूज किया गया है। They had to given in to her pleasing, ठीक है, मीन्स उससे, अ, सिंगिंग छोड़ना पड़ा, ठीक है, तो पढ़ता है, पढ़ता था या पढ़ा, ठीक है, इस तरीके के जो वर्ड होते हैं उसके लिए हम किसका यूज करते हैं? हैड टू का यूज करते हैं। नेक्स्ट मस्ट नॉट, जिसको क्या बोलते हैं? मस्टर्न, ठीक है। Must not is use to express obligation, compulsion etcetera in the negative sense. Must not जो है उसका यूज हम लोग ऑब्लिगेशन या कंपल्सन के लिए करते हैं, कर्तव्य या अनिवार्यता के लिए करते हैं, लेकिन नेगेटिव सेंस में करते हैं, ठीक है। And, uh, it is the negative of must. Must जो मॉडल है उसका नेगेटिव क्या है? मस्ट नॉट, ठीक है। इसका मीन क्या होता है? चाहिए ही, ये काम हमें करना ही चाहिए, है ना, इस तरीके से, और ये नहीं चाहिए, ठीक है। For example, you must, uh, mustn't, uh, go close to the cage of the tiger, मतलब तुमको टाइगर के केज के पास में नहीं जाना चाहिए, है ना। You mustn't, uh, make a noise here, तुम्हें यहाँ पर शोर नहीं करना चाहिए, है ना। इस टाइप के जो सेंटेंस है वो हम लोग इसमें किसका यूज करते हैं? मस्ट नॉट का यूज करते हैं। डेयर नॉट या डेयरंट, ठीक है। Dare not is used to express lack of courage. It is the negative of dare. Dare अभी हमने पढ़ा था, तो डेयर का नेगेटिव क्या है? डेयर नॉट या डेयरंट, ठीक है। तो इसका यूज जो हमारा मतलब कि साहस या मतलब साहस की कमी को एक्सप्रेस करने के लिए किया जाता है, मतलब तुम्हारी ऐसी हिम्मत नहीं हो सकती है, तुम में हिम्मत नहीं है, ठीक है। उसके लिए हम किसका यूज करते हैं? डेयर नॉट का। For example, she daren't touch my books, मतलब उसकी मेरी बुक को टच करने की हिम्मत नहीं है या उसमें हिम्मत नहीं है, ठीक है। तो हम इस तरीके से डेयर नॉट का यूज करते हैं।
अब हमने जो मॉडल पढ़े हैं, है ना, उस पर बेस्ड हम एक्सरसाइज करेंगे। यहाँ पर आपको क्वेश्चन दिया है A underline the modals in the following sentences नीचे आपको कुछ सेंटेंसेस दिए हैं, उसमें मॉडल कौन से हैं, उनको आपको अंडरलाइन करना है। For example first who dares to oppose me ठीक है तो अभी हमने पढ़ा डेयर्स क्या है यहाँ पर? मॉडल है तो हम डेयर्स को अंडरलाइन कर देंगे। Next children should not play with fire बच्चों को आग से नहीं खेलना चाहिए। तो शुड क्या है यहाँ पर? मॉडल है। शुड का मीनिंग क्या होता है? चाहिए, ठीक है? एंड शुडंट मीन्स क्या हो जाता है? नहीं चाहिए, ठीक है? तो शुड नॉट है ना? तो यहाँ पर ये क्या है? शुड क्या है? मॉडल है। Next it may rain today है ना? आज बारिश हो सकती है, संभावना को शो करता है ये ये एक्सप्रेस करता है। तो मैं क्या है यहाँ पर? मॉडल है। इस टाइप से आगे का जो सेंटेंस है, वो आपको खुद से, है ना? सेंटेंस में जो मॉडल है, उसको आपको क्या करना है? अंडरलाइन करना है। Next B complete the sentences below by using modal can और can't in the blank spaces आपको क्या करना है? नीचे कुछ सेंटेंसेस दिए, इनको कंप्लीट करना है कैन या कांट से, ठीक है? तो फ़र्स्ट क्या है? Rahul you dash borrow my notes if you want मतलब राहुल, तुम मेरे नोट्स ले सकते हो यदि आप चाह, यदि तुम चाहते हो तो ठीक है? तो ले सकते हो आएगा यहाँ पर कि नहीं ले सकते हो? क्या? तो क्या आएगा? कैन है ना? Can mean सकना या सकते हो, ठीक है? Next Sushil dash find his pencil Sushil को उसकी पेंसिल नहीं मिल सकती या मिल सकती है, ठीक है? तो क्या आएगा? उसको नहीं मिल सकती है, ठीक है? तो क्या लिखोगे आप? यहाँ कैन भी लिख सकते हो और कांट भी लिख सकते हो। Can not को कभी अलग अलग नहीं लिखते, क्या लिखते हैं? कांट लिखते हैं, ठीक है? डोंट हेल्प मी है ना? I dash solve this sum मतलब मेरी हेल्प मत करो, है ना? मैं ये सम कर सकता हूँ कि नहीं कर सकता हूँ? तो जब हेल्प करने से मना कर रहा है तो कर सकता हूँ। तो क्या आएगा यहाँ पर? कैन ठीक है? Next Sandhya dash open the window she is too short to reach it मतलब संध्या इतनी छोटी है कि वो विंडो तक नहीं पहुँच सकती। तो क्या वो विंडो खोल सकती है कि नहीं खोल सकती है? जब वो पहुँच नहीं रही है तो वो नहीं खोल सकती। तो क्या आएगा यहाँ पर? कांट ठीक है? आगे के जो सेंटेंस है फिफ्थ सिक्स सेवन एट ये आपको खुद से करना है। Next C underline the appropriate modal auxiliary that fits in the sentence आपको उस मॉडल ऑक्सिलरी को अंडरलाइन करना है, ठीक है, या टिक करना है, जो कि इसमें फिट होती है सेंटेंस के अकॉर्डिंग है। तो फ़र्स्ट क्या है? ही मे और can run faster than me मैंने बताया था मे संभावना बताने के लिए यूज़ करते हैं हम लोग, ठीक है, या परमिशन वगैरह लेने के लिए यूज़ करते हैं, और कैन का यूज़ एबिलिटी के लिए यूज़ किया जाता है कैन को, है ना? तो वो मुझसे तेज दौड़ सकता है तो ये उसमें एबिलिटी है तो यहाँ पर क्या आएगा? कैन नेक्स्ट मे और और can I watch television now. अब यहाँ पर आपको समझ में आ रहा है कि यहाँ पर परमिशन लेने की बात चल रही है, ठीक है। तो क्या आएगा? May. May I watch television now, क्या मैं अभी टीवी देख सकता हूँ या देख सकती हूँ? तो परमिशन ले रहे हैं, परमिशन के लिए मे का यूज होता है। Put your purse away और it may और कुड गेट स्टॉलन, तो क्या आएगा? संभावना है कि उसका पर्स क्या हो जाएगा? चुरा लिया जाएगा या चोरी हो जाएगा, तो हम क्या करेंगे? मे, ठीक है। Next fourth, it ought to और मे रेन टुडे, बारिश की संभावना है, ठीक है, तो संभावना के लिए हम क्या बोलेंगे? मे। फादर सेड वी, क्या आएगा यहाँ पर? मे और माइट गो होम अर्ली, तो माइट है ना, हमने चलना चाहिए, ठीक है, या जल्दी घर जाना चाहिए, ठीक है। आगे जो है सिक्स सेवन एट, ये तीनों सेंटेंस आपको खुद से करना है। Complete the sentences using should और शुडंट। शुड और शुडंट का यूज करके आप इन सेंटेंस को कंप्लीट करना है। तो they dash stop making noise, should means चाहिए एंड शुडंट मीन्स नहीं चाहिए, तो उनको आ, मतलब उनको नॉइज करना चाहिए या नॉइज करना बंद करना चाहिए कि नहीं चाहिए, तो क्या आएगा? बंद करना चाहिए, तो शुड, ठीक है। Mother says I dash eat more vegetables, तो शुडंट है ना, मतलब मुझे ज़्यादा वेज अब ज़्यादा वेजिटेबल और ज़्यादा नहीं खानी चाहिए, ठीक है, तो शुडंट। आगे के सेंटेंस आपको खुद से फिल करके ग्रुप पर सेंड करना है। Thank you.